डियर फ्रेंड्स मैं आज सक्सेस्फुल वीडियो बेईर का बताने जा रहा हूँ ये जनरली हमने कहा है कि सितंबर से लेकर मार्च तक यहां बेईर की टी ग्राप्टिंग हो पैज ग्राप्टिंग हो आई ग्राप्टिंग हो यहां सक्सेस की जा सकती है तो सितंबर माहा में 15 सितंबर के बाद रेनिंग कम हो जाता है लेकिन उस सीजन में जो ग्रोथ होती है वो अधर सीजन में नहीं हो पाती लेकिन वहाँ पर डी मेरिट्स जिसको हानी कहते है पानी आने के चांसे सरहते है और पानी अगर से बढ़ में घुज गया तो बहुत मुश्किल हो जाता है फंजी लग जाती है जिसे बुर्सी कहते हैं तो यहां देखिए का यहां टी बढ़ है टी ग्राप्टिंग है एपल बीर का दो मेना हो गया मित्रो अभी पॉलीथिन में छोड़ने को हूँ कि स्पॉड देख लिजिए गाए लगभग एक फिट हाइट हो गई इसकी और यहां मोटाई देख लिजिए गा और इसी ब्रैंच पर हमने प्याजबड मारा मैंने यह देख ले गया ले जीगा प्याजबड तो यहां भी लगभग दो महने के उपर हो गया है बढ़ने के लिए यहने विंटर सीजन मगर से करते हो तो स्पीड ग्रोथ का कम रहता है तो यहां बेर का पेड़ है लगभग तीन फिट गोलाई का पेड़ है यहां पुराना है पेड़ और यहां और डी ग्राप्टेड पेड़ है मित्रों और डी मैं आपको यह नाकपुरी बेर है जिसका साइज देख लीजिएगा फलावा पेड़ाई बेर का साइज भी अच्छा होता है लेकिन मुझे लगा कि इसी बेर पर और सेकंड एपल भी बांदी जाए तो इसलिए मैं ने इस पर अभी एपल बेर की कि ग्राप्टिंग की है तो मित्रों एक हमारे मित्र ने कहा था कि भाई सार कि मैं जब भी पैच या टी ग्राप्टिंग किया अभी दक सक्सेश नहीं हुआ तो मित्रों मैं बताना चाहूंगा कि सबसे सिंपल इजिएस्ट 100 100% तो नहीं काना चे पर 99% सक्सेश्फूल वो पैच बढ़ हो या टी बढ़ हो पर पैच बढ़ टी बढ़ से भी सक्सेश्फूल होता है पैच बढ़ में थोड़ा प्राबलम जाता है टी बढ़ में बाधने के वक्त उतना प्राबलम नहीं जाता as compared to पैच बढ़ पैच बढ़ थोड़ा तकलिप दे है उससे उतना तकलिप देहनी है तो मित्रों यहां आप ऐसा सिंपल बेईर को आप ऐसी चार से छे महने पुरानी ब्रैंचे पर चार महने लग भक चार या पाच महने पहले कि ब्रैंच पर आप ग्राप्टिंग कर सकते बेर की तो मित्रों आप मैं इस पीड़ पर क्या करूँगा यहां जो बढ़ रहा है एपल बेर का इसके ब्रैंच को यहां से रहने देंगा और एक बड़ आपका एक ब्रैंच इस जो पेड़ है जो पहले का ग्राप्टेड है इसके एक ब्रैंच रखूंगा याने एक पेड़ पे आप दो या तीन चार जितने भी प्रकार की बेईर का उत्पादन आप ले सकते हैं तो मित्रों उस मित्र से मेरा कहना है जिनोंने मुझे मेरे चैनल पर कॉस्चन किया था कि स अगरे मेरे हाँ से यहां ग्राप्टिंग सकसे सहीन होती है तो मित्र मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि मेरे आप 2-4 वीडियो देख लीजिएगा डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा और यह उतना टफ नहीं है आम बोले तो आम का भी ग्राप्टिंग टफ नहीं है ल पड़ता है तो इसमें उतना प्रिकॉशन नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूं तो यहां भी दो ढ़ाई महने का ग्राप्टिंग है अपल बीर का तो मित्रो आपको अगर से यहां वीडियो अच्छा लगा होगा तो बेल आइकॉन पे क्लिक करना न भूलेगा और लाइक करन तो वीडियो मैंने डाला है उस पे भी मुझे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं जिसका सोलुशन में अपने लेवल पे देने की कोशिस किया है को कोशिस की है तो मित्रो इस प्रकार का अगर से आपको नोटिपिकेशन चाहिए तो आप मेरा चैनल सब्क्राइब करना न भूले होंगा तो दोंट फर्गेट तो सब्क्राइब मैं चैनल थेंक यू फर लुकिंग मैं वीडियो थेंक यू